नमस्कार कैसे हैं? आप थोड़े शेल शॉक लग रहे हो ये कॉंग्रेस पार्टी ने क्या कर दिया? कैसे कर दिया? अच्छा ये सी के कारण है ये? अच्छा जादा लोग आगा है ने देखें आज हम बड़ी इंपोर्टन चीज़ के बारे में आपको कहना चाहते हैं पहली बार हमने नोट किया कि चुनाओ के समय प्रधान मंत्री ने होम मिनिस्टर ने और फाइनांस मिनिस्टर ने स्टॉक मार्केट पर टिपनी दी प्रधान मंत्री ने दो तीन बार चार बार देश को कहा कि स्टॉक मार्केट तेजी से आगे बढ़ने जा रही है होम मिनिस्टर ने सीधा कहा कि चार जून को स्टॉक मार्केट आसमान में जाएगी लोगों को खरीदना चाहिए और यही मैसेज स्टॉक मार्केट विल ब्रेक रेकॉर्ड ओन जून फॉर्थ फिर अठाइस में को रिपीट करते हैं फर्स जून मीडिया जूटे एग्जिट पोल रिलीज करती है बीजेपी का ओफिशल जो इंटर्नल सर्वे था वो उनको 220 सीट दे रहा था तो यह इंफॉमेशन बीजेपी के लीडर्स के पास था इंटेलिजन्स एजन्सीज ने 200 और 220 के बीच में सरकार को बताया था कि उनकी सीट सारी है थर्ड जून को स्टॉक मार्केट सारे रेकॉर्ड तोड़ देता है और चार जून को खटाक से स्टॉक मार्केट अंडर राउंड चला जाता है अगला स्लाइड दिखाई ज़रा था यह देखिए 31st में मैसिव स्टॉक अक्टिविटी मौर देन डबल वाट वस देर उन 30th मौर देन डबल वाट वस देर उन 29th 28th यह देर अनॉमली देखिए यह कौन लोग है यह वो लोग है जो जानते है कि कोई न कोई घपला हो रहा है हजानों करोड रुपए यहां पर इंवेस्ट होए है फॉरण इंवेस्टर्स ने इंवेस्ट किये है और उसके बाद तीस लाख करोड रुपए का लॉस होता है किसका लॉस होता है रीटेल इंवेस्टर्स का लॉस होता है तो यह जो आप देख रहे हैं हिंदुस्तान की स्टॉक मार्किट की हिस्ट्री का सबसे बड़ा स्कैम है और इसके बारे में हम कुछ सवाल पूछना चाते हैं पहला सवाल यदि प्म एन हम गिव स्पसिफिक इंवेस्टमिन अडवाइस तो फइव करोर फैमिली इंवेस्टिंग इंवेस्टों के इंवेस्टमार्केट 2. वाज बोफ रख रख देवलो रगी जिवेप्स ही प्रव पर देविश को डिसानीक। 3. तुरभ राद बेद्क बेल बुनें थे भीज़श गूज़िट देविज ही सीविश वाजह की बाद लोग। प्रोवित आफ बार ते सब्सक्राफाटब रे इक जब ढ़ने हुड़ीजित दोड़े दिस एबस अबस्तव कर दिस इंग ए तिस आज को जो, नगा जाज़ी दिस आज़ोर्स छोंग तर बार आज़े सब्सक्राफट टोष ड्रोप इंद रेप्स अद एंध रिध मिन रिड प्रदान मंत्री ने देश की जनता को इन्वेस्मेंट अडवारों को जो इन्वेस्ट करते हैं उनको प्रदान मंत्री ने होम मिनिस्टर ने स्टॉक खरीदने का आदेश क्यों दिया दूसरा दोनों इंटर्वियूज जो किये गए थे वो अधानी जी के जो चैनल्स हैं उनको दिये गए थे उन पर सेभी का इंवेस्टिगेशन हो रहा है तो उन चैनल्स का क्या रोल है और पीजेपी के बीच में जो फेक एगूजिट पोलस्टश है और ये जो फोरन इन्वेस्टर है इनके बीच में क्या कोई रश्टा है और अगर रश्टा है तो क्या है हम जैपीसी चाहते हैं हम इन्वेस्टिगेशन चाहते हैं और देश इसकी सच्चाई जानना चाहता है धन्यवाद शुक्रिया राहुल जी अधियों अभी अभी राहुल जी ने आपको स्पश्ट तरीके से क्रणोलोजी समझ लिया है बार-बार ग्रह मंत्री कहते थे अप क्रणोलोजी जिसके ओपर अगर आपके सवार है तो एक एक दर टे आप पूचे रेर मेंगे जैनभ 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 जैनभ, जैनभ, आप पुचे हैनभ, जैनभ, लैता नाब ख़िए अश्टिए लियु जैनभ, 13th May 2024, the Home Minister says, Buy shares before 4-4-2-0. This is a clear indication to retail investors and others to buy stock. 19th May, for the first time, and then repeatedly until the 28th May, the Prime Minister for the first time and then repeatedly until the 28th May, the Prime Minister says that the stock market is going to break records on 4th June. Finally, on 1st June, completely fictitious exit polls are released. These investors are given a completely wrong impression and on the 3rd of June, as we all know, the stock market breaks all records and then crashes on the 4th of June. Whoever has made money has made money as the stock market rose and also as the stock market crashed. And we are interested in having a joint parliamentary committee, a JPC, to investigate the role of the Prime Minister, the role of the Home Minister, role of BJP members and also those people who have done these fake exit polls. And finally, we want to understand who are the people, these foreign investors, who did these trades. So we want an investigation for that. Thank you, Rahul Ji. Yes, Sanjay. Rahul Ji, this is a broader issue than just the Adani issue. It is connected to the Adani issue, but this is a much broader issue. This is directly the Prime Minister of India, Home Minister, who are privy to data on actual election results, who have IB reports, who have their own data, who are advising retail investors to buy stock on the 4th. This has never happened before. And by the way, the Prime Minister has never commented on stock market before this. This is the first time the Prime Minister has commented, very interestingly. And multiple times, one after the other, saying that stock market is going to boom, stock market is going to boom, stock market is going to boom. And at the same time, he has information that the exit polls are wrong. He has information that he knows what is going to happen because he has IB data and he also has his own party data. Anji, Rahul Ji. Zee News ने कहा है, retail investors को message दिया है, कि आपको stock खरीदना चाहिए, उनके पास information थी, कि exit polls गल्प हैं, उनके पास information थी, कि BJP को full majority नहीं मिलने वाली है, और वो जानते थे, 3 जून को और 4 जून को क्या होने वाला है, कितने का 30 लाक करोड का नुकसान हुआ है, और 1000 लाक करोड रुपे का चुन हुए लोगों को फाइदा हुआ है, और हम inquiry चाहते हैं, प्रधान मंत्री पर, होम मिनिस्टर पर, जिन्होंने exit poll किया उन पर, और ये जो foreign investors हैं, उन पर. हाँ, शेमिन. This is based on the value, market value of all the companies, the day before the results came, and the market value of the stock market of all the companies, at the end of the day on results. हाँ, Sanjeev, Sanjeev, Raulji, you've talked about, you know, are you alleging the involvement of the Prime Minister and the Home Minister, and whose money is it? Yes, that is what I am saying, I am saying that people very high up in the BJP have carried out this scam, I am saying they had partners who carried out these exit polls, we would like to know if these exit polls were actually carried out, if people were actually sent out, and we would also like to know the methodology of these polls, we would like to understand who these investors are, we have some sense of who these investors are, so we are not just speaking out of the air, we are confident that if an investigation is done, interesting things will be revealed, and we think the Prime Minister and Home Minister are directly involved in this. प्रदान मंत्री ने डाइरे में आना चाहिए, आपको लगता है? हमारा कहना है कि यहाँ पर बड़ा क्लियर है कि स्क्याम हुआ है, प्रदान मंत्री ने डाइरेक्टली कहा है, होम मिनिस्टर ने डाइरेक्टली कहा है, इंडिकेट किया है जनता को कि स्टॉक मार्केट उपर जाएगी, होम मिनिस्टर ने तो साफ कहा दिया कि खरीदना चाहिए, और जब Prime Minister, Home Minister और Finance Minister ऐसी बात करते हैं तो उसका reaction आता है लोग उसको believe करते हैं तो बिल्कुल clear है कि इन तीन लोगों ने कहा है ये भी clear है कि इनको मालुम था कि result 400 का नहीं है 300 का भी नहीं है तो ये हम पता लगाना चाहते हैं उसमें आप जो कहरो वो भी शामिल है रहुल जी ब्रह्मय प्रकाश दुवे इंडिया डेली लाइफ से मेरा सवाल ये है कि जो आपने बताया है इतना बड़ा scam है पहले भी आपने कई मामले उठाए है जेपीसी की मांग पहले नहीं मांगी गई है तो क्या आपने का ये अपराधिक मामला है क्या कोर्ट में जाएंगे या पुलिस में शिकायद दर्ज करेंगे क्योंकि आपके रहे बहुत बड़ा घोटाला है ये ब्रिया मैंने अभी आपको बोला हम जेपीसी डिमांड कर रहे है अगर नहीं मांगते हैं तो पुलिस में कोर्ट में जाएंगे जो भी करना है करेंगे बट हम आपको ये इंफर्मेशन दे रहे हैं कि ये जो हुआ है ये नॉर्मल चीज नहीं है इसमें प्रधान मंतरी ने इंडिकेशन दिया है अदानी जी के चैनल के थूँ इंटर्व्यूज किये है और फाइनली लोगों ने इंवेस्ट किया है लोगों ने फाइनंचल एक्षण लिया है इसी विशेपर इसी एक मिनट इसी विशेपर इस स्टॉक मार्गेट घोटाले पर ही हम सवाल ले रहा है जो इसी विशेपर पर किजिए का बस एक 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 मिनीड़ा रहा हूँ जो जी पेले भी देखा है कि आप लोगने कई बारी जब सेशन होता है तो सकता पक्स विपक्स आमने सामने होता है जे पिसी की मांग होती है और सेशिन पर सेशिन वाश-डे और जनता का पैसा वेस्ट ह यह तो भीजेशिए पीग लाइन है नहीं मतलब जनता का पैसा पैसेशन वाट आप एसी टीशट ले लो ना एक मैं आपको दे दूगा उनका वो सिंबल दे दूगा आपको यह उनकी लाइन है सवाल मुझे बहुत पसंद आ रहा है इस तरह से उंगली उठाने की जरुवत नहीं है बहुत अच्छा लग रहा है बुलिए आपको भी जैराम साब यह बोलना चाहिए गलत बात है मेरा बस यह सवाल था कि JPC की मांग पे कई बारी कामकाज ठप हो जाता है तो क्या आपको लगता है कोई और भी रहा आप लोग सड़क की रहा एक्तियार कर सकते हैं क्योंकि यह आम आदमी का पैसा है हम जनता को एक रियालिटी बता रहे हैं कि यहाँ पे क्लियरली एक स्कैम हुआ है यहाँ पे प्राइम मिनिस्टर ने इंडिकेट किया है, hom minister ने इंडिकेट किया है, यहाँ पे finance minister ने इंडिकेट किया है, न Going BJP की यह position होती है कि जब भी हम कोई समुद्दा उठाते हैं तो हम parliament का time waste कर रहे हैं, वह ही position आपने अपनाई है, इसलिए मैंने आप से कहा कि देखिए आप बीजेपी के पोजिशन ले रही है रियालिटी यह है कि हम जेपीसी करवाएंगे अब आपोजिशन में बहुत जादा ताकत है बहुत जादा स्टेंथ है और पूरा जो पार्लिमेंट का की सिच्वेशन है वो बदल गई है आप जेपीसी की मांग जो आपने की है वो पार्लिमेंट सेशन में होगी है लेकिन जो आप निवेशक है देश भर के जिनका तीसला करोड डूबा है उनमें करनाटक के तेलंगाना के हिमाचल के ती लोग होंगे तीनों राजियों में आपकी सरकार है क्या राज्ये की जो जा सकता है बट ऐसी चीज के लिए शाइद जेपीसी सही उजार होगा नार्जीतल लाइफ प्रेस्च मोहित इस आप को इसे इस सर वे मोहेट है जाटार पिषली घोटालों में भी आपने जेपीसी की बात की थी आपने हर जाज की बात की और ये बड़ा घोटाला सामने आया इसमें भी आप जेपीसी की मांग कर रहे हैं कितनी उपीसी की ये लागू करेंगे आपको क्या लगता है कि ये जेपीसी लागू करने वाले अगर नहीं करेंगे फिर क्या करेंगे आपनों नहीं हम हम प्रेशर लगाएंगे डालेंगे बट मुझे लगता है कि जो जो पहले राजनेतिक सिचुएशन थी जिस इंप्यूनिटी के साथ प्रधान मंत्री पहले काम करते थे मुझे लगता है वो अब खतम हो गया है तो दूसरा नतीज आएगा राजी यह आखरी आखरी है कि आखरी है यह अखरी हो गया इस नहीं के जिया है और उसके बाद भी क्या आप कहना चाहते कि सरकार में मदद की है उन्हों द्योग पतियों को और अमीर बनाने में नहीं, मैं कह रहा हूँ, मैं सिर्फ सरकार की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं दो इंडिविजुल्स की बात कर रहा हूँ, प्रधान मंत्री ने और हिंदुस्तान के सब रीटेल इंवेस्टर्स जिनको नुकसान हुआ है, मैं आप से बोल रहा हूँ, आपको ये बात समझ आ तो नरेंद्र मोदी जी ने आमेचा जी ने आपको मेसेज दिया कि 4 तारीक को Stock Market आस्मान चुएगी और आपने उन पर भरूसा किया मगर सचा यह थी कि नरेंद्र मोदी को मालुम था कि 4 जून को Stock Market आस्मान नहीं चूएगी चार जून को स्टॉक मारकिट का जबर्दस नुकसान होने जा रहा है